दीपास किचन में आपका स्वागत है। हमारी आज की रेसिपी है चने की दाल के पराठे। चने की दाल के पराठे बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक कप चने की दाल ली है। इसको हमने चार से पाँच घंटे पहले भिगो दिया था। उसके बाद हमने इसका पानी निकाल लिया है। रिफाइंड ऑयल लिया है पराठे बनाने के लिए। वन पिंच हींग है, वन टीस्पून जीरा, तीन लहसुन की कलियां बारीक काट ली है, एक हरी मिर्च इसको बारीक काट लिया है। नमक लेंगे हम स्वाद के अनुसार, वन टीस्पून चाट मसाला, वन टीस्पून गरम मसाला, एक प्याज मीडियम साइज़ का बारीक काट लिया है। अब हमने कुकर रखा गैस पे, इस पे हम डालेंगे वन टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल। इसको हम गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो गया है, यहाँ पे डाल देंगे हम जीरा, बारीक कटे हुए लहसुन, इसी में हम डाल देंगे हींग और हरी मिर्च। इसको हम भून लेंगे थोड़ी देर के लिए। देखिए लहसुन का कलर चेंज होने लगा है, बस हमें इसको लाइट ब्राउन तक भूनना है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे चने की दाल। इसी में हम डाल देंगे वन टीस्पून नमक। दो मिनट के तो भून लेंगे। दाल को हमने दो मिनट के लिए भून लिया है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे पानी। पानी डालेंगे हम चने दाल दाल के लेवल के बराबर, क्योंकि दाल हमारी पहले से भीगी हुई है। हमें केवल पकाना है इसे हल्का सा। बस इसमें हमने एक कप पानी डाला है। अब इसे हम मीडियम फ्लेम पे दो सीटी आने तक पका लेंगे। जब तक दाल बॉयल हो रही है तब तक हम डो तैयार कर लेते हैं। तो हमने दो कप गेहूं का आटा लिया है। इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून नमक, अपने स्वाद के अनुसार ले लीजिए, और और डालेंगे इसमें हम one tablespoon refined oil. इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इस पे हम पानी डाल के रोटी की डो की तरह हम इसको तैयार कर लेंगे। हमने आटे को गूँथ लिया है। अब इसको हम ढक के रख देंगे। इधर हमारी दाल भी बॉईल हो गई है, इसको खोल के चेक कर लेते हैं।
ये देखिए गल गई है बिल्कुल। अब इसको हम ठंडा कर करके मिक्सी में पीस लेंगे। हमने दाल को ठंडा करने के बाद मिक्सी में पीस लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे बारीक कटे हुए प्याज। ये आपके लिए ऑप्शनल है, लेकिन इसमें अच्छा बहुत लगेगा प्याज। चाट मसाला, गरम मसाला, यहाँ पर हमने थोड़ी सी लाल मिर्च ली है, ये आपके स्वाद के अनुसार आप ले सकते हैं। हमने हाफ टी स्पून ली है और थोड़ा सा बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ली है। सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने ये दाल का मिक्सचर अच्छे से मिक्स करके तैयार कर लिया है और डो भी हमारा सेट हो गया है। अब हम पराठे बनाना शुरू करते हैं। इसकी हम अमरूद के साइज़ की लोई तोड़ लेंगे। अब हम लोई पे थोड़ा सूखा आटा लगाएंगे और इसको हम थोड़ा बेल लेंगे और थोड़ा इसमें हम लगाएंगे रिफाइंड ऑयल हल्का सा, और स्टफिंग को इसमें हम रखेंगे ऊपर से और इस तरह से हम दबाते हुए स्टफिंग को मोड़ देंगे और इसका मुंह बंद कर देंगे और हल्के हाथों से दबा देंगे इस तरह से दोनों साइड से, और सूखा आटा लगा के इसको हम बेल लेंगे हल्के हाथों से। इधर हमने मीडियम फ्लेम पे तवा रखा है गर्म होने के लिए। पराठे को हम हल्के हाथ से बेलेंगे जिससे कि ये टूटने ना पाए। तवा गर्म हो गया, इसमें हम डाल देते हैं पराठे को। अब हम दूसरी लोई को भरते हैं। इसको हम भरेंगे इस तरह से। इसको हम लोई को हम कटोरी की तरह बना लेंगे। अंगूठे और उंगली की सहायता से बढ़ाएंगे इसको हम। इसमें हम डालेंगे स्टफिंग को और अंदर की तरफ दबाते हुए इसे हम भर लेंगे। थोड़ा और भर लेते हैं।
और चारों तरफ से इसको हम मुंह को दबा देंगे इस तरह से। इसको भी उसी तरह हल्के हाथों से बेलेंगे, सूखा आटा लगाते हुए। ये एक तरफ से सेकने लगा है, अब इसको हम पलट लेते हैं। अब ऊपर से हम लगाएंगे इस पर रिफाइंड ऑयल और हल्के हाथों से इसको दबाएंगे हम। इसे आप बच्चों को टिफ़िन में रख के दे सकते हैं। दाल को आप रात में भिगो दीजिए और सवेरे इस तरह से बॉईल करके बना के उनको टिफ़िन में दे दीजिए। इसी तरह हम दूसरा पराठा भी सेक लेंगे। हमने देखिए दूसरा पराठा भी सेक लिया है। चने की दाल के पराठे बनके तैयार हैं। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए, आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.